हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका JSSC education यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप जानते हैं, JSSC education channel online teaching platform पर एक सफल नाम है, जिसने पिछले कुछ वर्षों से झारखंड से संबंधित एग्जाम्स की तैयारी में आपकी काफ़ी मदद की है एवं आपका भरपूर साथ दिया है। बदले में आपने भी इस चैनल को काफ़ी सराहा तथा इस पर अपना विश्वास बनाए रखा। इसी का नतीजा है कि सिर्फ 19 महीने के इस सफ़र में लगभग तीस हज़ार छात्र इस चैनल से जुड़ गए हैं एवं यह सिलसिला काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। मुझे बतलाते हुए काफ़ी खुशी महसूस हो रही है कि मुझे भी JSSC Education से जुड़ने का मौका मिला एवं इसके लिए मैं उपेंद्र सर का आभार प्रकट करता हूँ। मैं कुमार एक बार फिर से JSSC Education चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ। जैसा कि आपको ज्ञात है कि JSSC Education चैनल आपके साथ जुड़ाव को एक कदम और आगे ले जाते हुए आपके लिए Jharkhand combined graduate level Jharkhand CGL का फुल वीडियो कोर्स आपके समक्ष लेकर आया है, जिसमें मैं मैथ्स और रीजनिंग के पूरे Syllabus को कवर करूंगा। मेरे बारे में उपेंद्र सर ने आप लोगों से बताया है, पर मेरी भी ये जिम्मेदारी है कि मैं भी खुद अपने बारे में आपको बताऊं, जिससे कि आपको ये विश्वास हो कि आप सही मार्गदर्शन में हैं। जहाँ तक मेरे क्वालिफिकेशन का सवाल है तो मैंने बीटेक किया है और उसके बाद मैंने गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स के लिए प्रिपरेशन किया और काफ़ी सारे एग्ज़ाम से मुझे सफलता मिली। 2011 में मैंने एसएससी सीजीएल के थ्रू असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के पद पर चयनित हुआ और उसके बाद 2012 में मुझे प्रिवेंटिव ऑफिसर के लिए चयनित किया गया और इसी दौरान 2011-12 के वर्ष में ही और भी कई सारे एग्ज़ाम्स में मैंने क्वालिफाई किया और अंतिम रूप से चयनित हुआ, जैसे कि ईएसआईसी में सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर के पद पर, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो में इंटेलिजेंस ऑफिसर के पद पर। इसके अलावा काफ़ी सारे बैंक के एग्ज़ाम में भी मैंने क्वालिफाई किया। आपको पता होगा 2012 के पहले प्रत्येक बैंक अपना इंडिविजुअल एग्ज़ाम लिया करती थी और इसी क्रम में मैंने SBI, PNB, Andhra bank, इन बैंकों में मैं अंतिम रूप से चयनित हुआ। मैंने सिविल सर्विसेज के लिए भी तैयारी की है, पर अंतिम रूप से अभी मुझे इसमें सफलता नहीं मिली है। इन सारी सफलताओं को आपके साथ शेयर करने का अर्थ अपना बखान करना नहीं, परंतु आपको यह बतलाना है कि अगर मैंने इन सभी एग्ज़ाम्स में सफलता हासिल की है तो इसमें मैथ्स और रीजनिंग की काफ़ी महती भूमिका रही है। मैं यह दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप मैथ्स और रीजनिंग स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं तो आपको किसी भी वन डे एग्ज़ाम, चाहे वो एसएससी हो, चाहे वो बैंक हो, या फिर और भी किसी भी तरह का एग्ज़ाम जो झारखंड गवर्नमेंट लेती हो, बिहार से निकलता हो, या फिर कोई भी स्टेट का हो, या फिर सेंट्रल लेवल का कोई एग्ज़ाम हो, उसमें आपको क्वालिफाई करने में कोई भी परेशानी नहीं होगी।
परीक्षाओं में सफलता हासिल करने के लिए सिर्फ ज्ञान की आवश्यकता नहीं होती है, परंतु उस ज्ञान को आप कैसे उपयोग में लाते हैं इसकी एक बहुत ही बड़ी भूमिका होती है। मैं वो हर चीज़ आपको बताऊंगा कि आप कैसे एग्ज़ाम्स में अटेम्प्ट करें और आपकी रणनीति क्या होनी चाहिए तथा अपनी क्षमताओं से अधिक अच्छा प्रदर्शन कैसे करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारा स्ट्रेटजी क्या होगा, मैं किस किस चीज़ को कवर करूंगा और कैसे कैसे हम लोग इस वीडियो कोर्स को आगे ले जाएंगे। इस पूरे वीडियो कोर्स में मैं मैथ्स और रीजनिंग को कवर करूंगा और हर एक जो जो वीडियो लेक्चर होगा उसके बाद आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन दिया जाएगा, जिससे कि आपको उस लेक्चर को सुनने के बाद, देखने के बाद उस पूरे प्रैक्टिस क्वेश्चन को जो है अटेम्प्ट करना है। और जो प्रीवियस ईयर पेपर है झारखंड से रिलेटेड एग्ज़ाम का, चाहे और भी किसी स्टेट का एग्ज़ाम का, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा ड्यूरिंग वीडियो कोर्स ही। और समय समय पर आपका टेस्ट सीरीज जो है वो कंडक्ट कराया जाएगा। टेस्ट सीरीज में आप ज़रूर पार्टिसिपेट करें और ये टेस्ट सीरीज आपके लिए खासतौर से बनाया जाएगा झारखंड सीजीएल को ध्यान में रखते हुए, जिससे कि आपका परफॉर्मेंस और भी अच्छे तरीके से आ पाए। मैथ्स के टॉपिक में मैं इन सभी टॉपिक्स को कवर करूंगा। एक बार आप देख लीजिएगा इसको, इस वीडियो को पॉज करके आप देख लीजिएगा। लगभग सारे टॉपिक्स को मैंने इसमें रखा हुआ है जो कि झारखंड सीजीएल के Syllabus में है। इसके अलावा भी अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई टॉपिक मैंने इसमें छोड़ा हुआ है तो आप मुझे अगर बताएंगे तो मैं उस टॉपिक को भी कवर कर लूँगा। हम नंबर सिस्टम से स्टार्ट करेंगे और धीरे धीरे जैसे जैसे आ, मुझे लगता जाएगा मैं उन सभी टॉपिक्स को आ, उसी अकॉर्डिंग जो है आगे आ, बताता चलूँगा। पर इसमें मैंने कुछ एक सेगमेंट में डिवाइड किया है कि अगर आप इस तरीके से पढ़ते हैं तो आपको समझने में काफ़ी आसानी होती है। जैसे कि नंबर सिस्टम के साथ अगर आप algebra, power, indices, surds, H C F, L C M इन सभी को पढ़ते हैं, परसेंटेज के साथ अगर प्रॉफिट और profit and loss, C I and S I इन सभी चीज़ों को पढ़ते हैं तो समझने में भी आसानी होती है और यह एक दूसरे से लिंक्ड है, जिससे कि आपको काफ़ी मदद होती है उस चैप्टर को समझने में। तो इसी तरीके से हम कोशिश करेंगे कि अपने कोर्स को आगे ले जाने का। रीजनिंग में इन सभी टॉपिक्स को मैं कवर करूंगा। इसके अलावा भी अगर कुछ टॉपिक छूट गया हो या आपको लगता हो कि हमें वो जानना चाहिए एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो, तो आप मुझे बताएंगे तो उन टॉपिक को भी हम कवर कर लेंगे। तो यही पूरा स्ट्रेटजी रहेगा वीडियो कोर्स का। मेरा आपसे आग्रह होगा कि आप गूगल प्ले में जाके JSSC Education app को डाउनलोड कर लें और इस वीडियो कोर्स को आप ज़रूर लें। किसी भी तरह की परेशानी होती है, जो इंक्वायरी नंबर यहाँ दिया हुआ है उस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं और एक बार आप ज़रूर इसे लेके देखें। मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि अब तक जिस तरह से JSSC Education ने आपका साथ दिया है, आगे भी इसी तरीके का साथ आपका देता रहेगा और आपको सफल बनाने के लिए कोई भी कसर नहीं छोड़ेगा। तो इस वीडियो कोर्स को ज़रूर लें। तो आइए चलिए मिलते हैं वीडियो कोर्स में।